नमस्कार दोस्तों मैं हूँ पूर्वी शुक्ला और आप देख रहे हैं बोल्ड स्काय 40 साल के उम्र के बाद महिलाओं के सामने सबसे बड़ी चुनोती होती है कि स्किन को डामज होने से कैसे बचाएं थाकि उम्र के एक बड़ाओ पर भी वो जवाद दिख सकें इसके लिए जहां पहली ज़रूरत हेल्दी डाइट है वही सही ब्यूटी रूटीन वब मेकप प्रोड़क्ट्स का इस्तमाल भी इसमें एहम भूमिका निफाता है आज हम आपको कुछ ऐसे टिप्स देंगे जिससे आप चालिस के बाद भी जवाँ और खुबसूरत दिखेंगी अगर आपकी उम्र चालिस से उपर है तो लाइफस्ट्राइल में थोड़ा सा बदलाव और इन टिप्स को फॉलो करके आप इस उम्र में भी यंग दिख सकती है चालिस की उम्र के बाद ऐसे लोशन्स और क्रीम लगाएं जो आंटी एजिंग हो इनसे चहरे की तवचा में कोलिसन बढ़ेगा और तवचा में जुरियां, जाईयां, धीली तवचा और फाइन लाइन्स जैसी समझ से आएं दूर हो जाएंगी चहरे पर जमा डेट स्केन और पोर्स में मौजूद गंदिगी को साफ करने के लिए नियमित क्लीनिंग वा स्क्रबिंग जरूर करें इसके लिए आप होम मेट स्क्रब का इस्तमाल भी कर सकते हैं बढ़ती उम्र में स्किन एक्सफोलीेट बहुत जरूरी है इससे डेट स्किन साफ होने के साथ तवचा में बलड फ्लो भी बढ़ता है जिससे बढ़ती उम्र का असर कम दिखाई देता है उम्र बढ़ने के साथ ही त्वचा की तेल गरंथियों की सक्रियता कम हो जाती है जिससे त्वचा रूख ही रहने लगती है ऐसे में बहतर होगा कि आप एंटी ओक्सिडंट और एल्फा हाइड्रोक्सी एसिड योक्त मॉस्चुराइजर लगाती रहें इससे त्वचा में नमी बनी रहेगी और आपको एंटी ओजिंग की समस्या से भी छुटकारा मिलेगा चालिस की उम्र में सही मेकप का चुनाफ करना बहुत जरूरी है इस उम्र में बहुत ज्यादा भड़ गीला और शाइनी मेकप ना करें आखों के लिए ग्लिटर, शिमर शेट की जगा, आखों के कलर से मिलता हुआ कलर ही लगाएं लिब कलर भी हलकी रंग का हो तो बहतर होगा इसके अलाबा प्राइमर भी अच्छी क्वालिटी का इस्तमाल करें बढ़ती उम्र की समस्याओं जैसे जुरिया, आकने, पिग्मेंटेशन और डाक स्पोर्ट का सही इलाज ना होनी पर चालिस की उम्र तक ये बहुत बढ़ जाती है ऐसे में जरूरी है कि हलकी सी प्राबलम नजर आने पर ही आप इसका सही इलाज करें इससे ये समस्याएं धीरे-धीरे खत्म हो जाएंगी और आप इस उम्र में भी यंग दिखेंगे अक्सर महिलाएं नाइट क्रीम लगाना जरूरी नहीं समझती लेकिन इससे आप जुरियों की समस्याओं को दूर कर सकते हैं साथ ही नाइट क्रीम लगाने से त्वचा स्वस्त और चमकदार भी होती जाएगी 35-40 की उम्र के बाद बाल सफेद होने लगते हैं इस समस्याओं से छुटकारा पाने के लिए महिलाएं डाई का इस्तमाल कर दी हैं लेकिन ये बालो को नुकसान भी पहुचा सकता है ऐसे में आप बालो को कलर करने के लिए नाचरूल डाई या महंदी का इस्तमाल करें इससे आपकी उम्र भी कम दिखाई देगी जबा देखने के लिए लाइफस्टाइल में अच्छे खाने के भी बहुत ज़्यादा जरूरत है अपने आहार में हरी सबजियां और ताजे पर रसीले फ़लो को शामल करें इसे तवचा को भरपूर पोशन मिलेगा और आप आंटी एजिंग की समस्या से बच सकेंगी जदना अधिक हो सके उतना पानी पिए क्योंकि इससे चहरा हमीशा हाइडरेट रहेगा और शरीर में मौजूर टॉक्सिंस भी बाहर निकल जाएंगे दिन भर में कम से कम साथ से आठ ग्लास पानी जरूर पिएं आप चाहे तो ग्रीन टी का सेवन भी कर सकते हैं व्यायाम या योग करने से ना सिर्फ शरीर फिट रहता है बलकि सकिन भी ग्लो करती है साथ ही इससे आंटी एजिंग की समस्या भी कम हो जाती है इस वीडियो में फिलहाल इतना ही हम जल्द लोटेंगे ऐसी ही जानकारियों के साथ तब तक के लिए जुड़े रहे हमारे साथ